जागते रहो इसे लिंक्ट है मेघा के लिए ऐसी नहीं है जिनके साथ ये दिक्कते आई है दरसल मेघा को जो नमबर मिला वो एक रीसाइकल्ट नमबर है रिपोर्ट्स के मताबिक टेलिकॉम कंपनियां हर महिने ऐसे एक करोड नमबर के सिम बाजार में भेज रही है ये ऐसे नमबर हैं जिनका पहले कोई दूसरा व्यक्ति इस्तिमाल कर रहा था और रिचार्ज ना करने की वज़े से उनका नमबर बंद कर दिया गया या फिर उन्होंने खुद ही उसे बंद करा दिया नियमों के मताबिक टेलिकॉम कंपनियां कनेक्शन तब बंद कर सकती है जब यूजर ने 6 महीने तक उसका इस्तिमाल नहीं किया हो या रिचार्ज ना कराया हो चुकि मोबाइल नमबर की मांग बढ़ रही है लेकिन टेलिकॉम कंपनियों के पास रिसोर्सेस सीमित हैं वो रिसाइकल नमबर दे रही है रिपोर्ट्स की मताबिक बहुत सारे लोग जिन्होंने डिजिटल लोन ले रखा होता है वो जानबूझ कर भी नमबर बंद कराते हैं ताकि लोन रिकवरी वाले उनके संपर्क ना कर पाएं इसका नुकसान रिसाइकल नमबर लेने वालों को होता है जिनने रिकवरी एजिन्ट बार बार फोन करते हैं रिसाइकल नमबर की वज़े से लोगों को बैंक खातो बर नमबर अपडेट कराने में या नया अकाउंट खोलने में इकॉमर्स साइट्स पर साइन अप करने जैसे तमाम कामों में दिक्कत आती है अब सवाल ये है कि मेगा करें तो क्या करें उनके दिक्कतें कैसे दूर होंगी आईए समझते हैं इसके लिए मेगा बैंक और दूसरी एजेंसियों से संपर्क करें और पुराने यूजर के डेटेल्स डिस्कनेट करने के लिए कहें किसी डिजिटल लोन आप या इकॉमर्स साइट पर उस नंबर से अकाउंट बना हुआ है तो उनसे अपने डेटा बेस से वो नंबर डी रोजिस्टर करने यानि की हटाने के लिए कहें एक और जरूरी बात जब भी सिम लेने जाएं तो टेलिकॉम कंपनी के प्रतिनीधी से रिक्वेस्ट करें कि आपको बिल्कुल नया नंबर दें ज्यात लोग ऐसे रिक्वेस्ट करते ही नहीं हैं जो भी नंबर मिलता है वो ले लेते हैं अगर बिल्कुल नय नंबर वाले से मुपलब्द होंगे तो रिक्वेस्ट करने पर वो आपको मिल सकता है इसके लावा अगर आप खुद कोई नंबर बंद करा रहे हैं तो इस नंबर से सारे ओल्लाइन अकाउंट्स डी रेजिस्टर कर दें इससे नया यूजर परिशानी से तो बचेगा ही आपके डेटा की सेवटी भी होगी एफ इस नंबर बंद करा रहे हैं